नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का study iq में। आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं ethiopia के बारे में। ethiopia में tigray region के बारे में हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। We are going to talk about TPLF, Tigray People Liberation Front के बारे में। आपको याद होगा कि पिछले साल भी हम लोगों ने एक Civil War के बारे में चर्चा की थी ethiopia में। ethiopia में tigray पीपल लिबरेशन फ्रंट और ethiopia की जो फेडरल फोर्सेस है, जो led by prime minister Abiy Ahmed, उनके बीच एक लड़ाई हुई थी। उसके बाद TPLF दे फेल। तो आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं कि कैसे TPLF राइज हुआ, कैसे उसका फॉल हुआ नवंबर 2020 में, और कैसे उन्होंने अभी वापस एक रिटर्न किया है ethiopia में। इनफैक्ट संक्षिप्त रूप में अगर मुझे बताना है तो एक साल में सिचुएशन नहीं बदली है। पिछले साल नवंबर 2020 में एग्जैक्टली एक Civil War हुआ ethiopia में, आज भी वही Civil War चल रहा है क्योंकि TPLF is back again. So let's try to understand what exactly has happened with TPLF and how they are advancing now. सारी इन्फॉर्मेशन लेने के लिए आप मेरे साथ बने रहिए studyiq पर। मैं हूं आपका दोस्त राहुल सायगांवकर। आप मुझे इस आईडी पे फॉलो कर सकते हैं और अगर आप एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं then do visit the details that are given here to know more about us. सबसे पहले खबर के बारे में जानते हैं क्यों हम लोग ये चर्चा कर रहे हैं। रिसेंटली अभी तिग्रेयन फोर्सेस जो है, TPLF की फोर्सेस है, उन्होंने रिकैप्चर किया है दो टाउन्स, डेसी और कोम्बाल्चा। अब इससे एक खतरा आ चुका है ethiopia की जो कैपिटल सिटी है एडिस अबाबा, उसी के ऊपर, यानी कि ethiopia में फिर से Civil War छिड़ चुका है between the Ethiopian federal forces which is headed by the prime minister Abiy Ahmed, दूसरी तरफ है tigray की forces TPLF who have recuperated, rejuvenated again. ये लड़ाई कहाँ चल रही है? देखिए, पिछले साल मैंने आपको बताया था कि the fight was going on in this Tigray region और आपको एडिस अबाबा जो सेंट्रल फेडरल फोर्सेस थी उन्होंने अटैक किया था tigray के ऊपर। ये क्यों किया था, इसको जानने के लिए हमें थोड़ा सा बैकग्राउंड समझना पड़ेगा, tigray region का बैकग्राउंड समझना पड़ेगा पूरा ethiopia का, जिससे कि आपको इथियोपियन पॉलिटिक्स, उनकी एथनिक डेवलपमेंट के ऊपर एक आइडिया आ जाएगी, एक समझ आ जाएगी, जिससे आप अंडरस्टैंड कर पाओगे कि क्यों ये Civil War छिड़ चुका है। चलिए समझते हैं TPLF के बारे में, तिग्रेयन पीपल्स लिबरेशन फ्रंट के बारे में। देखिए, ये एक फाइटिंग फ्रंट है, लिबरेशन फ्रंट है। लिबरेशन किससे करना है? लिबरेशन करना था डेर्ग से। तो 1975 में TPLF की स्थापना हुई। किस लिए? उन, वो लड़ रहे थे एक इंस्टीट्यूशन या फिर एक गवर्नमेंट सेटअप थी, उसका नाम था डेर्ग। अब डेर्ग क्या था? एक मार्क्सिस्ट कम्युनिस्ट या फिर हम लोग कह सकते हैं लेफ्टिस्ट गवर्नमेंट थी डेर्ग, जो पावर में थी बहुत दिनों से। उसको ओवरथ्रो करने के लिए TPLF आया। उनकी लड़ाई चली 1975 से कंटिन्यूसली 1991 तक। इवेंचुअली 1991 में डेर्ग खत्म हुआ। डेर्ग खत्म होने के बाद पावर मिला ethiopia के लोगों को। अब ethiopia के लोगों की तरफ से लड़ कौन रहा था? TPLF। और TPLF के जो लीडर थे मेलेस ज़नावी, वो पहले प्राइम मिनिस्टर बने इन 1995।
अब 95 से लेकर 2012 तक मेलेस ज़नावी ही प्राइम मिनिस्टर थे और Meles Zenawi he was from Tigray, from the northern region. अब उन्होंने जब गवर्नमेंट सेटअप की उसके बाद ही setup Ethiopian People's Revolutionary Democratic Front EPRDF, एक एथनिक फेडरल सेटअप कर दिया, यानी कि सारे जो एथनिसिटीज थे, ट्राइब्स थे, क्योंकि ethiopia में बहुत सारे ट्राइब्स इन्वॉल्व है, उन्हें पावर दिया, पावर शेयरिंग में दिया, लेकिन प्राइम मिनिस्टर वो खुद रहे बहुत सालों तक। In fact he was the architect of that federal setup. एक तरफ tigray के लोग तो थे, Tigray ethnicity, but there were other people like the Amharas, Amhara Democratic Party थी, Oromos, Oromo Democratic Party, southern Ethiopia के लोग भी थे यहाँ पे, लेकिन पावर मेनली कॉन्सेंट्रेटेड था टीपीएलएफ के साथ ही, यानी कि tigray के लोग जो थे उनके पास ही पावर था, उनके खुद के प्राइम मिनिस्टर थे। 1995 से 2012 तक 17 साल तक ईपीआरडीएफ ने एक स्टेबल रूल प्रोवाइड जरूर किया, लेकिन इस रूल की भी क्रिटिसिज्म हुआ करती थी। It was said to be very very authoritarian. Although एक एथनो फेडरल सेटअप था, लेकिन इस एथनो फेडरल सेटअप में पावर शेयरिंग काफ़ी स्क्यूड थी, यानी कि एक पर्टिकुलर पार्टी को कुछ लोगों को पावर बहुत ज़्यादा मिली। किसे मिली? tigray के लोगों को, क्योंकि यहाँ पे जेनावी उनके प्राइम मिनिस्टर थे, तो उन्होंने पावर एक्यूमुलेट ज़रूर किया। केवल 6% पॉपुलेशन है tigray के लोगों की, लेकिन उन्हीं के पास कंप्लीट पावर था। जो दूसरे एथनिसिटीज़ के लोग थे, स्पेशली ओरोमोस और अम्हारास, उनकी पॉपुलेशन काफ़ी ज़्यादा थी, लेकिन उनके पास पावर नहीं थी। तो तब से लेकर ही एक मैं कहूँगा मिसअंडरस्टैंडिंग ज़रूर पैदा हुई, क्योंकि टीपीएलएफ के पास इकोनॉमिक पावर है, पॉलिटिकल पावर है, उनकी पॉपुलेशन काफ़ी कम है, दूसरे एथनिसिटीज़ को उन्होंने साइडलाइन किया हुआ था। 2012 में जब डेथ हुई मेलेस ज़नावी की, उसके बाद हाइले मरियम डेसालिन प्राइम मिनिस्टर बने। 2012 से 2018 तक कंटिन्यूसली प्रॉब्लम्स चलती रही। जो स्टेबल रूल था 17 साल के लिए वो अनस्टेबल हो गया। इस दौरान ऑलरेडी जो दूसरे एथनिक ग्रुप्स थे, प्रिडोमिनेंटली ओरोमोस और अम्हारास, उन्होंने कंटिन्यूसली क्रिटिसाइज करना शुरू कर दिया कि सारा पावर tigray के लोगों के साथ है और वो मार्जिनलाइज हो चुके हैं। इवेंचुअली 2018 में सम सॉर्ट ऑफ स्टेबिलिटी जरूर आई, क्योंकि ईपीआरडीएफ ने लीडर अपना चूज किया एबी अहमद को। एबी अहमद प्राइम मिनिस्टर बने। उसके बाद एक आशा की किरण जरूर आई, क्योंकि इनिशियली एबी अहमद ने बहुत सारे रिफॉर्म्स लाए। इनफैक्ट उन्होंने 2018 में ही एरिट्रिया के साथ जो उनका वॉर चल रहा था उसको उन्होंने एंड किया। एक पॉलिटिकल सेटलमेंट लाया उन्होंने बिटवीन ethiopia एंड एरिट्रिया। कई सालों से लड़ाई चल रही थी, उसको ख़त्म किया। उसी के लिए उन्हें 2019 में नोबेल पीस प्राइज भी दिया गया। इंटरनेशनल लेवल पे उन्होंने काफ़ी अच्छा किया कि दो देशों के बीच एक वॉर ख़त्म किया, लेकिन उनकी डोमेस्टिक पॉलिसीज काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसाइज की गई।
उनकी डोमेस्टिक पॉलिसीज कुछ इस तरह से थी कि उन्होंने tigray के लोगों को साइडलाइन करना शुरू कर दिया, पर्ज करना शुरू कर दिया, क्योंकि अबी अहमद खुद ही ओरोमो बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं, ही इज एथनिक ओरोमो, तो ओरोमोस की पावर वो लोग बढ़ाना शुरू कर दिया और tigray का जो भी इन्फ्लुएंस था, पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस, उनका पावर वो कम करते गए कंटिन्यूसली। क्या हुआ देखिए, दिसंबर 2019 में इवेंचुअली अबी अहमद ने जो ईपीआरडीएफ था उसी को खत्म कर दिया, एक नई पार्टी बनाई प्रॉस्पेरिटी पार्टी, जिसके अंदर ओरोमोस को काफी ज्यादा पावर मिला। इनफैक्ट 2020 जून में एक वाइड स्प्रेड क्लैशेस हुई ethiopia में, क्योंकि एक ओरोमो सिंगर हचाला हंडेसु की डेथ हुई थी, उसके बाद एक सिविल वॉर की सिचुएशन बनी गई थी, गुटबाजी हो गई ऑलरेडी, एक तरफ ओरोमोस अम्हारास और दूसरी तरफ आपको मिलेंगे तिग्रेस। इवेंचुअली अगस्त 2020 में अबी अहमद ने जो इलेक्शन होनी थी उस इलेक्शन को पोस्टपोन कर दिया। क्यों? कोविड नाइन्टीन के चलते। लेकिन इसको क्रिटिसाइज किया tigray के लोगों ने और tigray के लोगों ने सितंबर 2020 में ही अपने खुद के लोकल इलेक्शंस कंडक्ट कर लिए। इसको फेडरल गवर्नमेंट जो अबी अहमद लीड कर रहे थे इलेजिटिमेट बताया और इवेंचुअली नवंबर 2020 में एक सिविल वॉर ही छिड़ गया। क्यों सिविल वॉर छिड़ गया? क्योंकि टीपीएलएफ की जो मिलिटेंट ने अटैक कर दिया था फेडरल सेटअप के ऊपर, फेडरल की जो आर्मरी थी उनके, अ, इक्विपमेंट्स को कैप्चर कर लिया, उसके बाद एक लड़ाई छिड़ गई। This happened exactly last year नवंबर 5 2020 को। सिविल वॉर जो छिड़ चुकी थी, फेडरल फोर्सेस पहुंच गई tigray और वहां पे उन्होंने tigray की फोर्सेस को हरा दिया। इनफैक्ट बड़ी ही जल्द कुछ ही हफ्तों में ethiopia के जो प्राइम मिनिस्टर हैं अबी अहमद, उन्होंने कहा that the Tigray operation is complete and we have defeated Tigray, the civil war is over and now federal government of Ethiopia it is the sole representative. लेकिन ये बिलीफ सिस्टम गलत थी। नवंबर दिसंबर के बाद हम लोगों ने और भी चर्चा की है ethiopia के ऊपर। अगर आपने studyiq को फॉलो किया आपने ज़रूर देखा होगा कि ethiopia में एक फैमिन क्राइसिस आ रहा है। हम लोगों ने ये भी सुझाव दिया था कि यूनाइटेड नेशंस मस्ट इंटरवीन। यहाँ पे फेडरल गवर्नमेंट tigray के लोगों के साथ काफ़ी ज़्यादा एक्सप्लॉयटेशन कर रहा है, वायलेंस चल रही है, जो फेडरल फोर्सेस है उनकी वायलेंस के ऊपर भी हम लोगों ने बात की थी, रिसर्च के ऊपर बात की थी और यूनाइटेड नेशंस को कुछ करना चाहिए क्योंकि वहाँ पे एक फैमिन का क्राइसिस हो रहा है, इसके ऊपर चर्चा की थी, आपको याद होगा। यहाँ पे कहीं ना कहीं एक कंप्लेसेंसी हुई प्राइम मिनिस्टर अबी अहमद द्वारा। उन्होंने ये कहा कि tigray या फिर टीपीएलएफ खत्म हो चुका है, लेकिन टीपीएलएफ का खुद का ट्रैक रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा रहा है। मैंने आपको बताया 1975 में सेटअप हुआ था ये, इन्होंने शुरुआती दौर में डेर्ग के साथ लड़ाई की, उसके बाद काफ़ी ज़्यादा इकोनॉमिक और पॉलिटिकल पावर इन्होंने कॉन्सेंट्रेट किया हुआ था, तो इतनी जल्दी वो ख़त्म नहीं होने वाले थे। जब फेडरल फोर्सेस ने अटैक किया tigray के ऊपर तो टीपीएलएफ के लोग शुरुआती दौर में दे मूव्ड इनटू एरिट्रिया, काफ़ी ज़्यादा डेंस फॉरेस्ट एरिया है एरिट्रिया, सूडान की तरफ उन्होंने मूव किया और दिसंबर से लेकर मई 2021 तक, मैं कहूँगा दिसंबर 2020 टू मई 2021, उन्होंने फिर से रीग्रुप किया और जून से ही उन्होंने वापस लड़ाई शुरू कर दी, एक सिविल वॉर शुरू कर दी।
क्या हुआ इसी साल जुलाई में tigray की फोर्सेस ने कम से कम हजार कैप्चर सोल्जर्स को रिलीज किया, यानी कि उनकी रैंक्स स्वेल हुई, 2000 से भी ज्यादा फोर्सेस यहाँ पे बनी और उन्होंने अनाउंस कर दिया कि हमारी मार्च चलेगी, we are going to push south, क्योंकि देखिए Tigray is in the northern side, आपको Ethiopia की कैपिटल सिटी यहाँ पे मिलेगी एडिस अबाबा। उन्होंने कहा कि we are going to march south, we are going to finish this rule of Abiy Ahmed. हाल ही में अक्टूबर में ही tigray के फोर्सेस ने कुछ गवर्नमेंट ट्रूप्स को कैप्चर किया था और उनको कैप्चर ट्रूप्स को उन्होंने परेड भी किया था, अक्टूबर 2021 की बात है। और अभी नवंबर फर्स्ट, नवंबर सेकेंड को खबरें ये आ रही है कि Tigray forces have captured two towns, Dessie and Kombolcha. अगर हम लोग देखें tigray फोर्सेस यहाँ से कहाँ पे पहुंची है, they have now captured Kombolcha which is somewhere here, Dessie को कैप्चर कर लिया है। अभी उनकी मार्च चलनी, चलने वाली है towards south, that is Addis Ababa. एक खतरा मंडरा रहा है एडिस अबाबा के ऊपर। एडिस अबाबा में अफ्रीकन यूनियन का भी हेडक्वार्टर है। इसी के चलते प्राइम मिनिस्टर जो है अबी अहमद, उन्होंने अर्ज किया है लोगों को, उन्होंने रिक्वेस्ट की है लोगों को कि we will fight to death against these rebels. तो जो फेडरल फोर्सेस थी वो पहले तो tigray से बाहर हो चुकी है, उनको tigray से भगा दिया गया है। अभी जो मार्च चल रही है टीपीएलएफ की, दैट इज टुवर्ड्स साउथ, एक के बाद एक टाउन वो कैप्चर करते हुए जा रहे हैं। रिसेंटली कोम्बाल्चा और डेसी को उन्होंने कैप्चर किया है and they are now marching over Addis Ababa. अभी जब हम लोग ये डिस्कशन कर रहे हैं तब भी लड़ाइयाँ चल रही हैं Ethiopia में between the federal forces led by Abiy Ahmed and the TPLF, Tigray People Liberation Front. और क्या रिएक्शंस रहा है, यूनाइटेड स्टेट्स ने कहा है कि इट कॉल्ड फॉर काम, कि लड़ाई नहीं करे, सिविल वॉर नहीं हो यहाँ पे, through discussions something can be done, but as of now what is happening, there is a big big civil war which is brewing. और इसके ऊपर हमारी कड़ी नजर रही क्योंकि Ethiopia is heading towards a civil war. जल्द ही Tigray forces will move towards Addis Ababa, लड़ाई और भी ज्यादा इंटेंसिफाई होने वाली है। हम लोग बात करेंगे अगर इसके ऊपर कोई डेवलपमेंट आएगी, but keep an eye on this particular news. That is it right now in this lecture. Thank you for watching this. जय हिंद।